Shri Ram Siya global development foundation आप लोग के सबसे लोकप्रिय और पसंदीदा फाउंडेशन है। ये शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य कर रही है और बच्चों को सहयोगी शिक्षा प्रदान कर रही है। हमारा साथ आपका विकास, हमारा प्रयास सर्वांगीण विकास। हम सब जान रहे हैं कि शिक्षा एक अमूल्य संपत्ति है और हमारे ऑर्गेनाइजेशन का ध्येय है कि प्रत्येक माता पिता के पूरी हो सर्वोत्तम शिक्षा की आस। आओ मिलकर अपने क्षेत्र के विद्यार्थियों को सर्वोत्तम शिक्षा प्राप्त करने में सहभागी बने। हमारी ऑर्गेनाइजेशन जो है एम सी ए पे रजिस्टर्ड है। हमारी फाउंडेशन पूरे भारत में कार्य करने में अग्रसर है और कर रही है, जिसमें सैकड़ों शिक्षिका, लिपिक, प्रबंधक एवं अन्य सहयोगी एवं पदाधिकारियों का अहम रोल है। तो आइए मिलकर शिक्षा के क्षेत्र में एवं बहुत सारे प्रोजेक्ट हमारे चल रहे हैं, उसके क्षेत्र में इसे हम सफल बनाएं। नेक्स्ट देखते हैं हमारे जो फाउंडेशन के रोशन झा जो निदेशक हैं, उनका हम बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं, जिन्होंने Shree Ram Siya global development foundation से हमारा जिनका संकल्प है, हमारा संकल्प सर्वोत्तम सामाजिक शिक्षा, स्वास्थ्य एवं विकास का करे विकल्प। हर बच्चा जब पढ़ेगा तभी भारत बढ़ेगा। श्री राम सिया ग्राम पंचायत बाल विकास शिक्षा <clears throat> योजना। शिक्षा एक अमूल्य संपत्ति है और इस योजना श्री राम सिया ग्राम पंचायत शिक्षा योजना के तहत हमारा प्रयास है कि प्रत्येक माता पिता की उनको सर्वोत्तम शिक्षा मिले और उन गरीबों को एक गुणवत्तापरक शिक्षा मिले। तो आइए मिलकर इस क्षेत्र में विद्यार्थियों को सर्वोत्तम शिक्षा प्राप्त कराने में सहयोगी बने। अगर कोई आदमी, अगर कोई जुड़ना चाहते हैं तो हमारे संपर्क नंबर से जुड़ सकते हैं। हमारा साथ आपका विकास, हमारा प्रयास सर्वांगीण विकास। तो हमारी जो है सी बी एस ई एवं स्टेट एजुकेशन बोर्ड जो हमारी जो एजुकेशन पैटर्न है उस पर हम लोग यहाँ पे क्लास करवा रहे हैं, जिसमें वार्ड शिक्षक है, जिसमें प्री एजुकेशन है, जीरो क्लासेस बच्चे को पढ़ाना है और विलेज शिक्षकों में क्लास वर्ग से क्लास तीन तक पढ़ाना है और पंचायत शिक्षक में क्लास चार से क्लास सात तक पढ़ाना है। इसके पूरे कंटेंट हमारी फाउंडेशन देगी कि आपको कैसे पढ़ाना है और हमारे जो टीचर होते हैं वो ट्रेंड होते हैं कि कैसे पढ़ाना है। और ऊपर में आप तस्वीर में देख सकते हैं कि हमारे कैसे ग्रामीण शिक्षकों और ट्रेंड टीचर द्वारा कैसे क्लास कराया जाता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे प्राइमरी एजुकेशन में जो टीचर हैं, जिनको वार्ड शिक्षिका कहा जाता है, वार्ड टीचर, उनका क्या रोल है, उनको कैसे पढ़ाना है। तो इनको इनको जीरो क्लासेस के बच्चों को पढ़ाना है। Before the primary education ward शिक्षिकाओं का गाइडलाइन क्या है उसके बारे में आज हम जान रहे हैं कि उनको कैसे पढ़ाना है और ये ट्रेनिंग वीडियो है। सबसे पहले उनका कार्य है, वार्ड शिक्षिका का कार्य है बाल शिक्षा योजना के अंतर्गत जो ये प्रोजेक्ट चल रहा है, बाल शिक्षा योजना के अंतर्गत संस्थान द्वारा पंचायत के प्रत्येक वार्ड में वार्ड में की वार्ड में की उनकी नियुक्ति होती है, वार्ड में इनकी नियुक्ति होती है। वार्ड शिक्षिकाओं को बाल वर्ग के बालकों को सहयोगिक शिक्षा देने का कार्य होता है। अपने अपने पंचायत के प्रत्येक बच्चों को संस्थान द्वारा चलाई जाने वाली योजनाओं को लाभ दिलवाना वार्ड शिक्षिका का कार्य है। उनका काम है कि जो भी वार्ड में जो भी योजना है उनका लाभ दिलवाना। प्रत्येक माह इन्हें तीस से पैंतीस बच्चों को सहयोगिक प्रशिक्षण देने का रिपोर्ट तैयार कर संस्था के प्रखंड प्रबंधक को जमा करना है। तीसरा इनका काम है ग्रामीण ग्राम के बच्चों को सर्वोत्तम शिक्षा प्रदान करना, वार्ड के बच्चों को शिक्षा, खेल, संगीत, कला जैसे क्षेत्र में रुचि दिलवाना इत्यादि कार्य वार्ड शिक्षिका का कार्य होगा। ध्यान रहे किसी भी प्रकार के ग्रामीणों या फाउंडेशन या किसी भी प्रकार का लोगों द्वारा विपरीत तथ्यात्मक टिप्पणी प्राप्त होती है तो आपकी सेवा समाप्त की जा सकती है एवं उन पर उचित कार्रवाई हो सकता है। क्योंकि हम जो है गुणवत्ता पे काम करते हैं, कंटेंट पे काम करते हैं और हमारा ध्येय जो है गुणवत्ता परक शिक्षा देना, तो उसका आपका सदुपयोग करना, किसी भी प्रकार का उसमें कंप्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए, क्लास गैप नहीं होना चाहिए और किसी भी प्रकार का जो है तथ्यात्मक काम नहीं होना चाहिए। सबसे पहले इनको क्या सिखाना है, तो जीरो के क्लास के बच्चे को अगर हिंदी में है तो उनको अ से ज्ञ तक आपको ये जो है हमारे सिलेबस वो आपको पूरा करवाना है। <clears throat> इंग्लिश में उनको कैपिटल में ए टू जेड आना चाहिए और गणित में एक से सौ तक उनको गिनती आना चाहिए। टेबल उसके बाद अगर सेकंड लेवल में जाते हैं, ये उनका कंप्लीट हो जाता है तो या फिर जो पहले से ये जानते हैं तो उनको स्टेप टू में अ से अनार से लेकर ज्ञ से ज्ञानी तक फराटेदार उनको बरतनी आनी चाहिए। इंग्लिश में आते हैं तो उनको स्मॉल में ए टू जेड उनको आ, जो है उनको आना चाहिए, ये हिंदी में स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर में। उसके बाद अगर गणित में है तो उनको table of two to ten या जो टेन तक जानते हैं उनको टेबल ऑफ ट्वेंटी तक बताना है, टू वन या टू, टू टू या फोर, ऐसे करके उनको नॉर्मली सिखाना और उनका वोकेबलरी, उनका मॉक टेस्ट भी आपको बीच बीच में लेना है और छुट्टी के टाइम आपको गिनती जो गिनाते हैं उस समय उनका ये यूज करना। तीसरा स्टेप है, जैसे अगर वो अ से ज्ञ तक जान जाते हैं तो उनको छोटे छोटे शब्द से बने शब्द को पहचानना, लिखना, उनको होमवर्क देना, वो कार्य आपका है। जैसे दो अंकों से बने शब्द हो गए, चल, घर, चल, कल तक, चल, इस तरह के दो शब्द। उसके बाद आपको धीरे धीरे तीन शब्द, चार शब्द, इस तरह से कटहल, र व र, इस तरह से दो तीन चार शब्द के इसी तरह आपको धीरे धीरे उनको पढ़ाना है, जो आपको ट्रेनिंग दे चुके दिया जा चुका है। लेकिन इसमें क्या करना है क्या नहीं करना है, जो हमारे बिगनर है या फिर नए जो ट्रेनर है उनको थोड़ा इससे सीखने को मिलेगा।
उसके बाद उनको मात्राएँ सिखाने हैं। जैसे वो अगर सबको सीख जाते हैं तो आकार, हर्षिकार, दीर्घिकार, हर्षुकार, एकार, ऐकार, ओकार, औकार, चंद्रबिंदु, विसर्ग, इसका प्रयोग उनको बताना। जैसे क जोड़ अ तो हो गया का, इससे बने शब्द जैसे क आकार, क आकार, का का। उसके बाद हर्षिकार से बने शब्द जैसे कीमत, इस तरह से आपको बनाना। दीर्घिकार से बने शब्द जैसे हो गया शीतल। तो इस तरह से आपको दो तीन उनको टास्क देना है, उनको पढ़ाना है। हर्षुकार से बने शब्द जैसे कुमार, कुणाल, कुंदन, इस तरह से हर्षुकार से बने शब्द, दीर्घकार से बने शब्द, इस तरह से आपको एक एक करके उनको पढ़ाना है। ये हो गया कि उनको धीरे धीरे दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन में, एक महीना के अंदर वो जैसे जैसे पढ़ते हैं तो वैसे वैसे उनको बढ़ाना है। अब बात है इंग्लिश में, तो इंग्लिश में अगर ए टू जेड सीख जाते हैं तो उनको A for apple, B for ball, इस तरह से उनको जेड फॉर जिब्रा तक उनको फराटेदार उनको सिखाना है। और कहीं से भी पूछा जा सकता है कि अच्छा बताओ जे से क्या होगा, तो जे से जग होगा, वाई से क्या होगा, तो वाई फॉर याक होगा, Z for zebra, S for sheep. तो उनको कहीं से भी आपको पूछना है और उनको जो है गुणवत्तापरक जो है क्वालिटी देना है। उनको ये नहीं फॉर्मेलिटी करना है कि हम उसको पढ़ा रहे हैं, उस पर एहसान कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं, आपको कंटेंट देना है। कर्सिव राइटिंग उनके बाद उनको सिखाना है। उसके बाद है लेटर राइटिंग, शब्द उसको लिखाना है, उसको शब्द खोजना है। जैसे इसमें एप्पल कहाँ लिखा हुआ है, इसमें सी कहाँ है, डी कौन है, एफ कौन है, तो इसको शब्द को उसको अरेंज करना है कि अलग अलग शब्द लिखा हुआ है, उसको एप्पल बनाना है तो उसको उसको करना है। अगर जिनके पास एलईडी मॉनिटर या एंड्रॉयड एलईडी लगा हुआ है तो उनको हमारे ऐप्स है उससे कैसे पढ़ाना है उस तरह से उनको अरेंज करना है। इस तरह का फनफुल भी है, तो धीरे धीरे हम इसको डेवलप कर रहे हैं। गणित में उनको जब टू से ट्वेंटी तक टेबल हो जाएगा तो उसके बाद उनको छोटा छोटा एडिक्शन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड, इस तरह से उनको धीरे धीरे उनको उनके अनुसार आवश्यकता के अनुसार या जैसे जैसे सीख रहे हैं उनको धीरे धीरे आगे सिखाना है। उसके बाद है काउंटिंग, उनको भी आना चाहिए। काउंटिंग हो गया जैसे O N E one, one means होता है एक, ए आ का एक। उसके बाद उसको शब्द में लिखना है एक, उसके बाद उसको आ, अंक में लिखना है एक, वन जो लिखते हैं वो लिखना है एक। उसके बाद है उसको रोमन में भी लिखना है एक। तो उससे क्या होगा कि वो उनका तीनों चीज़ क्लियर हो जाएगा। वन को शब्द में कैसे लिखते हैं, हिंदी में कैसे लिखते हैं, इंग्लिश में कैसे लिखते हैं और रोमन में कैसे लिखते हैं। तो इनका होगा कि वन टू हंड्रेड तक इनको जो है काउंटिंग आपको सिखाना। अगर ये कंप्लीट हो जाता है तो आपको नेक्स्ट जो है ये आपका अभी फ़िलहाल जो है तीन टॉपिक पे काम करना है, हिंदी, इंग्लिश और ये। और आप अगर सैटरडे है तो उसको थोड़ा आप अलग से भी कंटेंट दे सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। जैसे उसमें बच्चे में संवाद कौशल, जो आदमी बोल नहीं पाता है, वो सब चीज़ आपको अभी डेवलप करना है। उसको खड़ा करा के गिनती पूछना है, नाम पूछना है, तो इस तरह से, या फिर उनको कोई गाना गवा सकते हैं। तो क्योंकि उसके अंदर जो है बोलचाल का कौशल जो होता है, हिंदी बोलना, हेजिटेशन, तो वो धीरे धीरे हम लोग प्री से ही उसको चालू करने का प्रयास कर रहे हैं। संवाद कौशल हो गया, विनम्र कौशल हो गया, परिचय एवं हिंदी अंग्रेजी, चित्रकला, उसको हम लोग कुछ कुछ मैंगो, कमल का फूल, इस तरह से हम लोग उसको बनाने का सिखाएंगे कि ऐसे ड्राइंग करना है। उसके बाद ये संगीत एवं रोचक चीज़ें करना, वो आप खुद से भी इंक्लूड कर सकते हैं, जिससे बच्चा का थोड़ा सा मन लगा रहे। और सैटरडे संडे संडे तो क्लोज ही रहेगा, सैटरडे को आप वंस इन ए वीक या दो बार इस तरह का आप कर सकते हैं। जी के जी एस में जैसे सप्ताह का नाम, जैसे हो गया संडे मिस रविवार, S U N D A Y Sunday, Sunday means रविवार। M O N D A Y Monday, Monday means सोमवार। इस तरह से आपको सैटरडे तक उनको सिखाना है। फिर महीने का नाम, वर्ष का नाम, तो इस तरह से आपको सिखाना है। जनवरी, J A N U A R Y January, F E B R U A R Y February, इस तरह से आपको बारह मंथ का उनको सिखाना है, वर्ष का नाम। उसके बाद ये से दस जानवर का नाम हो गया, दस फल का नाम, दस फूल का नाम, ये हिंदी इंग्लिश आपको दोनों में इसको आपको धीरे धीरे पढ़ाना और उनको पूछना है। कभी भी उसको चौक दे दिए या फिर मार्कर दे दिए कि चलो दस फल का नाम लिखो, कभी भी जांच ले सकते हैं, टेस्ट ले सकते हैं। तो ये सब जो नॉर्मल चीज़ है जो उनको बेसिक आना ही चाहिए। धीरे धीरे जैसे वो आगे बढ़ता है तो उसको शारीरिक अंग, ये नोज़ है, ये आइज़ है, ये हैंड है, तो इस तरह से हम लोग उनको शारीरिक अंगों का नाम सिखाएंगे। उसके बाद हमारे राज्य एवं राजधानी, बिहार की राजधानी पटना, इस तरह से राज्य और राजधानी हमारे जो है उसको कंप्लीट करना है। उसके बाद स्थानीय जानकारी, जैसे बिहार के चौहद्दी हो गया, भारत के चौहद्दी हो गया, जैसे बिहार के मुख्यमंत्री कौन है, आपके गांव है उस गांव के चौहद्दी क्या है, तो इस तरह से जो है बिहार एवं स्थानीय जो आप जहाँ पर रह रहे हैं उसकी कुछ जानकारियाँ उनको देना। उसके बाद भारत की चौहद्दी, बिहार की चौहद्दी, इस तरह से अन्य हम लोग जैसे जैसे वो डेवलप करता है वैसे वैसे आपको कंटेंट देना है। नेक्स्ट हम आते हैं नेक्स्ट है कि बच्चों को जो है वंस इन ए वीक या वंस टू टाइम उनको कुछ ड्राइंग इस तरह से, जैसे आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, इस तरह से कुछ ड्राइंग करवाना। उससे क्या होता है कि उनका जो होता है प्रेशर जो होता है हट जाता है और थोड़ा सा इंटरेस्ट लेता है। और यही कारण है कि बच्चे फनफुल लर्निंग जहाँ पे होता है वहीं पे वो बच्चे आना पसंद करते हैं। नहीं तो बार बार उनको होमवर्क और टास्क से इरिटेट होकर बच्चा आने में थोड़ा सा आनाकानी करते हैं या रोने लगते हैं, क्योंकि आपको प्री बच्चे को पढ़ाना है। तो इस तरह से आपको देना है। और थोड़ा सा जो डेली होमवर्क पे हम लोग बात करें तो गुणवत्ता पर शिक्षा का हमारी प्राथमिकता है, इस बात को हमेशा आपको ध्यान में रखना। कम से कम तीन होमवर्क आपको देना है, हिंदी, अंग्रेजी और गणित में होमवर्क देना है। दूसरी चीज़ है, आपके पढ़े लर्नर का हमारी टीम गुणवत्ता की जांच करेगी, ये तो आपको पता है। और किसी प्रकार का तथ्यात्मक टिप्पणी नहीं आना चाहिए आपकी तरफ से, रेगुलर क्लासेस होना चाहिए। कोई भी ट्रेनिंग की आवश्यकता होती है या कोई दिक्कत है आपको तो ग्रुप में जानकारी मांग सकते हैं, या फिर हमारी टेक्निकल टीम या जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर हैं, ब्लॉक कोऑर्डिनेटर हैं, या फिर जो भी आपके वो है, या फिर हमसे संपर्क कर सकते हैं। आई होप समझ गए कि होमवर्क का क्या ओपिनियन है और इसका क्या यूज है। तीन आपको होमवर्क डेली देना और उसको चेक करना है, और ये भी ध्यान देना है कि वो खुद बनाता है या गार्जियन से बनवा के लाता है। उसके बाद है चेक लिस्ट करना है, यानी बच्चा जो भी पढ़ रहा है उसका मूल्यांकन करना है कि कौन जो कौशल ले रहा है, जो किसमें इम्प्रूवमेंट है, तो उसका एक आपको लिस्ट बनाना है। जैसे सब्जेक्ट बहुत सारे हमारे यहाँ हिंदी, इंग्लिश, तो उसमें कौन बेस्ट कर रहा है, किसी का इंग्लिश ठीक है तो किसी का इंग्लिश ग्रामर ठीक है। तो इस तरह से आपको subject wise best student, average और वीक स्टूडेंट का आपको एक चेक लिस्ट बनाना है और उस पर आपको काम करना है। जो कमज़ोर है तो उनको आपको थोड़ा सा स्पेशल टाइम देना है, या हो सकता है आप उनको हाँ, बीच में बुला के पढ़ा सकते हैं। तो इस चीज़ को, क्योंकि हम गुणवत्ता पे काम कर रहे हैं, तो इस पे आपको ध्यान देना है। ठीक है, तो चेक लिस्ट आपको बनाना है और उस पर काम करना है, ऐसा नहीं कि आपको ऐसे ही पढ़ाना। उसके बाद फनफुल लर्निंग के लिए आप कुछ भी बीच बीच में हाँ, क्विज, फन या फिर जो भी हो गया, अंतराक्षरी हो गया, संगीत हो गया, खेल हो गया, कविता, कैरम, इस तरह का।